वहाँ कुछ फोटोग्राफर थे जो गावस्कर और कपिल देव से हाथ मिला रहे थे। अब मैं इन जालियों के पीछे क्यों खड़ा हूँ? मैं एक दिन मैं भी वहाँ जाके इसी ग्राउंड में मैं गावस्कर और कपिल देव से हाथ मिलाऊँगा। मैं सपना देखता था कि मुझे उस फिरोज शाह कोटला की ग्राउंड में जाना है और एक दिन कपिल देव और गावस्कर से हाथ मिलाना है। ढाई हजार रुपए की नौकरी छोड़ के मैं बारह सौ रुपए की नौकरी में पैट्रियट न्यूज़पेपर में एज ए फोटोग्राफर चला आया। उसी पैशन को जीता हूँ। Photography मेरे नस नस में बस गई।
छोटा सा एक वाक्य कितना बड़ा इतिहास रच सकता है।
रामचंद्र परमहंस ने जो पहला कुल्हाड़ा मारा था राम जन्मभूमि में खोदने के लिए, मैं उसका चश्मदीद गवाह था।
क्या बात है, वाह।
जिन लोगों को दुनिया देखने को तरसती है, आप उनसे रोज हाथ मिला रहे हो। इतनी भीड़ राजपथ से राजीव गांधी की डेड बॉडी जा रही है और हम ट्रकों पे लदे हुए हैं। एच टी आर्काइव फोटो में फोटो बाय Rajiv Gupta छपता है। Photograph tells one thousand one story. और मेरा सौभाग्यशाली रहा, वहाँ रहा और छह महीने बाद वो आज तक बन गया। तो आज तक के फाउंडिंग मेंबर्स में से मैं एक हूँ। और एक झुग्गी में एक आदमी लालटेन लिए बैठा था। हम रात के समय गए थे क्योंकि गोलाबारी चल रही थी। उसने हमारी रबड़ की मोहर लगा दी, अराइवल हो गया जी आपका, इमिग्रेशन अराइवल। हम अफगानिस्तान पहुँच गए और उन्होंने एक गड्ढे में हमें ले जाके छोड़ दिया। अब अगले दिन सुबह होती है, हमें ये नहीं पता कि अब हमें क्या खाना क्या रहना। तो वहाँ से सिर्फ इक्विपमेंट लेके चले हैं। थोड़ी देर बाद एक बाबा बूढ़ा सा आता है और एक गधा आता है और वो बाबा तर्जुमान को बोलता है कि साहब लोगों के लिए चाय बनानी, मैं चाय बनाऊँगा। और वो जो गधे में पीले रंग का पानी होता है उसे उबाल के वो हमें चाय दे देता है। वो एक बाल्टी जिसमें बहुत जंग लगा हुआ है, उसमें वो बड़ी अफगानी रोटी, कुछ चावल, शायद गाय का मांस। और वहाँ से हमारा कारवां शुरू होता है। हमारी मंजिल है काबुल। धड़ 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 धूल मिट्टी और रास्ते में कहीं पे गोलीबारी हो रही है। हमारी जीप जा रही है, अचानक एक पेड़ गिरता है और हम रुक जाते हैं और तुरंत एक आदमी यहाँ पे लगा देता है। मेरे ऊपर एक मूवी बनी है काबुल एक्सप्रेस, कबीर खान ने ये जो है ये बात दिखाई भी है। वो बोलते हैं ये पाकिस्तानी दुश्मन दुश्मन खलास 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 खलास। तर्जुमान के हाथ में हमारी जिंदगी है। हिंदू अस्ती हिंदू अस्ती हिंदू अस्ती, चाहे मुस्लिम भी हो हिंदू बोलते हैं। वो बार बार बोलता है ये हिंदू है। वो जो 40-50 सेकंड का वार्तालाप होता है, मेरा और मौत का संघर्ष होता है। कुछ क्षणों के लिए मैंने अपनी आवाज खो दी थी। अगर वो हिंदू शब्द बोलने में कुछ सेकंड देरी लगा देता तो वो आदमी मुझे जान से मार देता। गले लगाया, दोस्त अस्ती हिंदू दोस्त। मैंने एक बार अमिताभ जी से मिला, मैंने बोला कि आपकी वजह से मेरी जान बची। तब तक वहाँ शाहरुख खान नहीं आए थे। कब मौत से सामना हो जाए, आप नीचे उतरे, वहाँ लैंडमाइंस रशियंस बिछा के गए थे। मैंने अपनी आँख के सामने सोल्जर्स को उड़ते हुए देखा।
चिथड़े उड़ते देखे, जीप से उतरे, दोनों उड़ गए। एक डॉलर में इतने मुट्ठी भर बादाम मिलते थे, अगर वो भी मिल जाए तो, तो हम स्लीपिंग बैग में ओपन में सोते थे। वहां जानवर, बिच्छू, और जो पत्रकारिता हमने करी, हमारे पास ना तो बुलेट प्रूफ जैकेट थी, ना हेलमेट था, ना कोई पुलिस प्रोटेक्शन थी या आर्मी प्रोटेक्शन थी। मैं पहला भारतीय था जिसका प्रोमो ऑन एयर चलता था, किसी भी कैमरामैन का प्रोमो नहीं चलता। फोटो लगा के देखता था कि ये दो जांबाज हमारे जो है अफगानिस्तान की वॉर कवर करने गए हैं, मगर आप दिखाई दे रहे हो टेलीविजन पे, कैमरामैन कौन है। ये कि मैं पहला भारतीय था जिसने पहली बार देश को लाइव, लाइव, मैंने लाइव बोल रहा हूं, लाइव सैटेलाइट फोन था, वीडियो फोन था, वॉर दिखाई दिया। तो आज का जो फोटोग्राफर है, कैमरामैन है, वो किसी संस्था का मोहताज नहीं है। आज सिर्फ एक आईपीएल में डिजिटल राइट्स का, डिजिटल राइट्स का सैंतालीस हजार करोड़ का बजट है। उसमें फोटोग्राफर्स भी चाहिए, मुझे ग्राफिक आर्टिस्ट भी चाहिए, मुझे एडिटर भी चाहिए, मुझे वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी चाहिए। आज ओटीटी का कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है, जो आने वाले कैमरामैन है, फोटोग्राफर्स है। सिर्फ एक ही मैं बात बोलना चाहूंगा कि जिस भी आप विधा में हैं उसके गुण सीखिए, सबसे पहले उसकी बारीकियां सीखिए। हमारी आधी एनर्जी बाथरूम को मुंह में कील डाल के डार्क रूम बनाने में लगती थी। बार्सिलोना के ऊपर उड़ रहे थे हम, इटली से पुर्तगाल जा रहे थे। वाजपेयी जी के साथ मेरा जन्मदिन मना है।
नमस्कार, IIP presents Let's Talk Photography with Rajesh Goyal में आपका स्वागत है। आज मेरे साथ Rajiv Gupta साहब हैं, जो कि एक सिविल इंजीनियर थे एक ज़माने में, और फिर शुरुआत हुई एक मीडिया पर्सनैलिटी यानी सिनेमेटोग्राफी, कैमरा, और उस दौर में एंटर किया पहला पैट्रियट पब्लिकेशन, और उसके बाद में हिंदुस्तान टाइम्स, आज तक, चीफ विजुअल डायरेक्टर बने CNN IBN के, जिसको बाद में हम टीवी 18 के नाम से जानते हैं। 11 साल के लगातार रिकॉर्ड को ब्रेक करके इस चैनल ने अपने आप को नंबर 1 एस्टेब्लिश किया। मुझे खुशी इस बात की है कि हम दोनों केंद्रीय विद्यालय से आते हैं।
जी, धन्यवाद।
बहुत बहुत स्वागत आपका, मैं आपसे सर ये जानना चाहता हूँ, जो पैशन आपका शुरुआत हुई वो गावस्कर और कपिल देव साहब को देखकर शुरू हुई, ये यहाँ से बताइए, क्योंकि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी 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 जी। हाँ।
ये जो साठ है आपका।
तो साहब बहुत बहुत धन्यवाद मुझे अपने चैनल पे बुलाने के लिए। मैं ये बताना चाहूँगा कि मैं 1979 में नाइन्थ क्लास में पढ़ता था और मुझे एक सौभाग्य प्राप्त हुआ फिरोज शाह कोटला में क्रिकेट मैच देखने का। इंडिया पाकिस्तान के बीच वो मैच था। उसमें सारे खिलाड़ी जब ब्रेक हुआ तो वहाँ कुछ फोटोग्राफर थे जो गावस्कर और कपिल देव से हाथ मिला रहे थे। तो जब वो उनसे हाथ मिला रहे थे तो मुझे ऐसे लगा मैं इन जालियों के पीछे क्यों खड़ा हूँ, मैं एक दिन मैं भी वहाँ जाके इसी ग्राउंड में मैं गावस्कर और कपिल देव से हाथ मिलाऊँगा। उस सपने ने मुझे ऐसा ऐसा मतलब मोटिवेशन दिया। मैं जब भी पढ़ता था, घर मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा था, मैंने इंजीनियरिंग करी, उसके बाद भी मैं सपना जॉब करने का नहीं देखता था। मैं सपना देखता था कि मुझे उस फिरोज शाह कोटला की ग्राउंड में जाना है, मुझे क्रिकेट Photography करनी है, स्पोर्ट्स Photography करनी है और एक दिन कपिल देव और गावस्कर से हाथ मिलाना है। तो ये वो वाकया था जिसने मेरी जिंदगी बदल दी।
वाह,
मेरी नाइन्थ क्लास से जैसे लोगों की एक सोच होती है, पता नहीं होता कि वो बड़े होके क्या बनेंगे, क्या करेंगे। घर वालों के कहने पे मैं सिविल इंजीनियर तो बना, मैंने वहाँ एक साल जॉब भी करी, एक डेजिन कंसल्टिंग इंजीनियर्स नाम की संस्था में मैंने वहाँ जॉब भी करी। ढाई हजार रुपए की नौकरी छोड़ के मैं बारह सौ रुपए की नौकरी में पैट्रियट न्यूज़पेपर में एज ए फोटोग्राफर चला आया। वहां मैं सिविल ड्राफ्ट्समैन था, ड्राइंग्स बनाता था थर्मल पावर स्टेशन की, मगर वो मुझे सोने नहीं देता था वो सपना कि मुझे कब वो उस ग्राउंड में जाने को मिलेगा और कब मैं वो हाथ मिलाऊंगा। उस दृश्य ने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी और मैं तब से लेकर आज तक उसी पैशन को जीता हूं। Photography मेरे नस नस में बस गई। उसके बाद जो है एक अलग ही अद्भुत मतलब एक्सपीरियंस हुआ जब मैं पहली बार उस ग्राउंड में घुसा। मैंने वहाँ कुछ क्रिकेटर्स की फ़ोटो खींची। शुरू शुरू में तो रणजी ट्रॉफी मैचेस खींचते थे, बाद में जाके टेस्ट मैचेस खींचने का मौका मिला और इस तरीके से मेरी जर्नी शुरू हुई।
क्या बात है साहब, अमेजिंग। बहुत लोगों को मोटिवेट करेगा, बहुत लोगों को एक इंस्पिरेशन जैसा लगता है आपकी इस तरह की स्टोरीज जब सुनने में आती हैं और फोटोग्राफर्स कहाँ से शुरू होते हैं, छोटा सा एक वाक्य कितना बड़ा इतिहास रच सकता है। अमेजिंग ये एक्सपीरियंस होगा। तो आपने जब पहला जॉब शुरू किया तो पैट्रियट से शुरू किया, तो वहाँ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ किस तरह की थी और फिर फर्दर एसटी में चले गए आप?
जी। हाँ जी।
जी।
क्या हुआ जब मैं पैट्रियट न्यूज़पेपर में आया, वहाँ पे मैंने एक अखबार आना था पैट्रियट ऑन संडे, जिसमें मैंने जर्नलिज्म किया था, तो मैंने रिपोर्टर कम फोटोग्राफर ज्वाइन किया। मैं वहाँ साथ साथ लिखता भी था और उन दिनों नए नए सीरियल्स शुरू होते थे तो उनकी समीक्षाएं लिखता था मैं टीवी सीरियल्स की।
अच्छा।
एज ए राइटर। बट मेरा दिमाग बस वही Photography में रहता था।
कैमरा।
तो वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई पैट्रियट में। और उन दिनों एक बहुत बड़ा हादसा हुआ, दो बड़े घटनाएं हुई पैट्रियट के ज़माने में। एक तो मंडल एजिटेशन शुरू हो गया।
हाँ, अच्छा, 91।
87 में, 87 के बाद 89 में शुरू हुआ।
89 में, अच्छा।
हाँ, 89 में शुरू हुआ, तो मगर मैं वहाँ था उन दिनों शुरू हुआ मतलब।
अच्छा अच्छा।
और फिर 89 में ही अयोध्या का शिलान्यास हुआ राम मंदिर का। रामचंद्र परमहंस ने जो पहला कुल्हाड़ा मारा था राम जन्मभूमि में खोदने के लिए, मैं उसका चश्मदीद गवाह था।
वाह।
पैट्रियट अखबार ने मुझे वो अपॉर्चुनिटी दी कि मैं अयोध्या जाऊं और उसको Shoot करूं। उसने मेरा जीवन बदल दिया। मैंने कहा ऐसी अद्भुत, आप सोच सकते हो भारतवासी को अयोध्या में रह के राम मंदिर की शुरुआत का फावड़ा चलाने का चित्र आपने कैप्चर किया हो तो वो कितनी अद्भुत बात आई।
वो है सर, ऐतिहासिक। तो वहाँ से और फिर आप एच टी गए तो एच टी में और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ गई होंगी एच टी से मेरे ख्याल से आप, हाँ एच टी का थोड़ा बताइए वहाँ एक्सपीरियंस।
जी। मैंने वहाँ पे छः साल काम किया साहब, हिंदुस्तान टाइम्स में छः साल काम किया और वहाँ पे मैंने बहुत बड़े बड़े मतलब एजिटेशंस और ये किए और पॉलिटिकल रैलीज कवर करी।
ओके।
वहाँ रहते हुए मैंने आ, क्या कहते हैं कम से कम सात या आठ टेस्ट मैच सीरीज कवर करी इंडिया, जैसे India West Indies, India England, India New Zealand, India Australia. तो आप ये सोचो कि जिन लोगों को दुनिया देखने को तरसती है आप उनसे रोज हाथ मिला रहे हो, मतलब हिंदुस्तान टाइम्स में। अच्छा, और फ्रंट पेज स्पोर्ट्स Photography को फ्रंट पेज पे लाने का काम किया।
क्या बात।
पहले जो है स्पोर्ट्स Photography को पीछे के पन्नों में छापा जाता था, मगर मेरी तस्वीरें इतनी जबरदस्त, मतलब मुझे खुद से नहीं बोलना चाहिए, स्पोर्ट्स Photography ने इतना इंटरेस्ट था, मैं आपको अभी कुछ चित्र दिखा भी दूंगा बाद में, हम उसको रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, कि वो फ्रंट पेज आने लगी।
क्या
तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि हो गई। एक फोटोग्राफर को एज ए न्यूज फोटोग्राफर आप पॉलिटिकल इवेंट्स तो कवर कर रहे हो, मगर साथ ही साथ जो आपका पैशन था Photography, उसमें भी आप स्पोर्ट्स Photography फ्रंट पेज पे लाने लगे, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि हो गई। उस बीच बहुत सारे, मैंने बताया मंडल एजिटेशन हुआ, फिर जो है सरकार बदली, राजीव गांधी को कवर किया मैंने, राजीव गांधी की डेथ को कवर किया जब उनकी श्री परमंदूर में जब ये वो ब्लास्ट हुआ और उसके बाद जो ये था, तो वो सब तस्वीरों में कैद करना, इतनी भीड़ राजपथ से राजीव गांधी की डेड बॉडी जा रही है और हम ट्रकों पे लदे हुए हैं और वो सब करना, वो आप एक हिस्ट्री को जी रहे थे, मतलब क्रिएट कर रहे थे रोज। आज भी, आज भी हिंदुस्तान टाइम्स में हमारे नाम से एच टी आर्काइव फोटो में फोटो बाय Rajiv Gupta छपता है, आपको कितनी खुशी होती है।
बहुत से।
तो वो जो एक पल थे हिंदुस्तान टाइम्स में, क्योंकि सरकारें बदली, चंद्रशेखर प्राइम मिनिस्टर आए, वीपी सिंह आए, आई के गुजराल आए, तो इतने सारे प्राइम मिनिस्टर्स को देखना और इतनी टर्मोइल, पॉलिटिकल टर्मोइल्स। अभी आजकल टिकैत साहब हैं, टिकैत साहब के फादर जो थे महेंद्र टिकैत, वो बोट क्लब पे आ गए, धरना दे रहे हैं जी, बोट क्लब पे नहा रहे हैं। मतलब एक अद्भुत, एक वो भारत बदल रहा था, Photography की इंपॉर्टेंस बढ़ रही थी, फोटो जर्नलिज्म की वो उस जमाने में सबसे अच्छी बात जो थी, मेरे दो बॉसेस थे, एच के दुआ साहब एडिटर थे और चंदन मित्रा जी, वो जो उन्होंने बाद में अपना अखबार चलाया और एमपी भी हुए।
चंदन मित्रा, यस,
वो वो लोग जो है ना, वो कहते थे a photograph tells one thousand one story. तो वो फोटोग्राफ को एट कॉलम फोर कॉलम देते थे और रोज सुबह लिखा आता था H D photo by Rajiv Gupta, front page photograph. तो वो जो आपको बूस्ट करता था और मतलब ना जाने क्या आपको बता नहीं सकता, ऐसी अनुभूति होती थी और लोग पहचानते थे आपको। हमने अयोध्या में जो कांड हुआ था, कार सेवकों ने जो किया, मुलायम सिंह ने जो गोली चलवाई, तो जीवन एक अद्भुत घटनाओं के दौर से जा रहा था और आप कैप्चर कर रहे थे। और हिंदुस्तान टाइम्स ने इतना नाम दिया, लार्जेस्ट सेलिंग न्यूज़पेपर था नॉर्थ इंडिया का, नौ लाख प्रति बिकती थी वहाँ, दूसरे कॉम्पिटिटर पब्लिकेशंस की एक लाख प्रति बिकती थी।
बिल्कुल था, ये
तो बहुत बड़ा मुकाम दिया और उसके लिए मैं आज जो कुछ भी हूँ, all because of Hindustan Times.
बहुत बड़ी बात है। और कैसे पब्लिकेशंस में काम करते करते अचानक एक दिन राजीव जी पहुंच गए अफगानिस्तान वॉर जोन में। नब्बे दिन लगातार आप रहे अफगानिस्तान में।
जी जी।
क्या खाएंगे, कहाँ रहेंगे, कैसे रहेंगे, कहाँ गोली, कहाँ बम गिर रहे हैं, तो ये ये ज़माना कैसा देखा आपने?
हाँ हाँ। तो फिर क्या हुआ, 95 में मैंने जो है एक दिन तय किया, मेरी एक बहुत छोटी तस्वीर छापी श्रीनगर में, मिलिटेंसी थी, मैंने वहाँ से फ़ोटो खींची और हिंदुस्तान टाइम्स में मेरी एक फ़ोटो टू कॉलम छपी।
जी।
उससे मैं थोड़ा सा विचलित हुआ और मैंने सोचा कि अब मैं टेलीविज़न में काम करूँगा। टेलीविज़न पहले तो न्यूज़ ट्रैक कैसेट आती थी, तो उसी में ज्वाइन किया। और न्यूज़ ट्रैक एक एक एक, एक घंटे की वीएचएस टेप्स आती थी, जिसमें हम जिसमें महम कांड था और हम अलग अलग एपिसोड बनाते, न्यूज़ के एपिसोड, और लोग उसे खरीदते थे।
न्यूज़ ट्रैक में क्या मतलब उस अच्छा,
और उस जमाने में वीसीआर का जमाना होता था, वीसीआर में लोग न्यूज़ ट्रैक देखते थे और वही एक बहुत बड़ा जर्नलिज्म था, टेलीविजन जर्नलिज्म की शुरुआत जो मधु त्रेहान ने और प्रणॉय ने दोनों ने करी।
ठीक ठीक, हम्म,
उसकी जन्मदाता थी मधु त्रेहान न्यूज़ ट्रैक की। और मेरा सौभाग्यशाली रहा, वहां रहा और छह महीने बाद वो आज तक बन गया। तो आज तक के फाउंडिंग मेंबर्स में से मैं एक हो गया।
क्या बात है, वाह।
वो बीस लोग जिन्होंने आज तक बनाया, एस पी सिंह थे, कंवर वहीद नकवी थे, और आजकल जो नाम आते हैं जैसे दीपक चौरसिया, विभाग अलका सक्सेना, ये सब लोगों ने मिलके आज तक बनाया। आज तक में आ गए। और आपने जिक्र किया, मुझे अरुण पुरी जी का मैं जीवन भर आभारी रहूंगा। वो कोई भी बड़ी घटना होती थी अपने क्रू को भेजते थे। तो 2001 में अफगानिस्तान वार हुई तालिबान और नॉर्दर्न अलायंस के बीच में। नॉर्दर्न अलायंस जो है प्रो इंडिया था, हम नॉर्दर्न अलायंस के साथ साथ नॉर्दर्न अलायंस जो है वो वॉर करता जा रहा था और हम आ, काबुल की तरफ बढ़ते जा रहे थे।
ठीक।
तो हमें आदेश हुआ आपको जाना है, हम वहां गए। हम पहले यहां से किर्गिस्तान गए, किर्गिस्तान से ताजिकिस्तान गए, और ताजिकिस्तान जैसे ये एक नदी का किनारा है, वो नदी का किनारा है, हम एक फट्टे पे ट्रैक्टर था, उसमें अपना सामान रख के ताजिकिस्तान से अफगानिस्तान पहुंच गए। और अफगानिस्तान पहुंचते ही जैसे ही हम उस बात से उतरे, बात बोलते थे उसको, हमारा रेत में आधा आधा पांव धंसने लग गया।
दल
और हाँ, नहीं नहीं, वो महीन जो सीमेंट जैसे होता है, वहाँ पठार था और महीन मिट्टी थी। और एक झुग्गी में एक आदमी लालटेन लिए बैठा था। हम रात के समय गए थे क्योंकि गोलाबारी चल रही थी। उसने हमारी रबड़ की मोहर लगा दी, अराइवल हो गया जी आपका, इमिग्रेशन अराइवल। हम अफगानिस्तान पहुंच गए। खैर जैसे तैसे वहां पे पहुंचे तो हमारे को जो नॉर्दर्न अलायंस के लोग थे उन्होंने हमें एक तर्जुमान ट्रांसलेटर और एक जीप बोल दे दी और आपको बोला कि ये आपके साथ रहेंगे। अब वो नॉर्दर्न अलायंस की सरकार ने, मतलब जो एंटी तालिबान सरकार थी, उन्होंने हमें ये दे दिया। ठीक, हम वहां गाड़ी में बैठे और कुछ देर वो गाड़ी चलती रही, जैसे सांप की वो चलती नहीं, ऐसे चली, और उन्होंने एक गड्ढे में हमें ले जाके छोड़ दिया।
अच्छा।
वो गड्ढा एक बंकर था, उसमें एक पतला सा कारपेट बिछा हुआ था और ऊपर प्लास्टिक था, उसकी फटफट की आवाज आती थी। हम अपने स्लीपिंग बैग खोल के, मैं मेरे साथी प्रबल प्रताप सिंह संवाददाता थे, हम वहां जाके उसमें टिक गए।
टिक गए।
<laughs> अब अगले दिन सुबह होती है, हमें ये नहीं पता कि अब हमें क्या खाना क्या रहना, क्योंकि हम तो वहां से सिर्फ इक्विपमेंट लेके चले हैं। इक्विपमेंट में आपका सैटेलाइट वीडियो फोन है, कैमरा है, एक बैटरी है जिससे बैटरी को चार्ज करना है जीप के साथ। हम वहां चले जी। थोड़ी देर बाद एक बाबा बूढ़ा सा आता है और एक गधा आता है। गधे पे दो लोहे के ड्रम लटके हुए हैं और वो बाबा तर्जुमान को बोलता है कि साहब लोगों के लिए चाय बनानी, मैं चाय बनाऊंगा। चाय के नाम पे वो एक इतनी सी पुड़िया निकालता है, थोड़ी सी पत्ती, और वो जो गधे में पीले रंग का पानी होता है उसे उबाल के वो हमें चाय दे देता है। <laughs> अब आप समझिए कि ना कोई खाना, ना वो वो काली चाय। और दिन में एक बार नॉर्दर्न अलायंस की जीप आती है, वो एक बाल्टी जिसमें बहुत जंग लगा, उसमें वो बड़ी अफगानी रोटी, गत्ते के कुछ टुकड़े, कुछ चावल और शायद गाय का मांस या भैंस का, मतलब। अब आप देखिए हमारे लिए, भारतीय के लिए कितना मुश्किल है वहां पे सर्वाइव। हम वो सूखे टुकड़े, वो काली चाय जो सुबह की दे गया था वो बाबा, उसी के साथ सिर्फ सिर्फ करके खाते हैं। और वहां से हमारा कारवां शुरू होता है। जूं जूं तर्जुमान हमें आगे आगे ले जाता है। हमारी मंजिल है काबुल। हम ताजिकिस्तान से पार करके गए हैं एक जगह ख्वाजा बहाउद्दीन, वो वहां से करीब 300 किलोमीटर दूर है।
और एक दिन में हम 80 किलोमीटर चल पाते हैं 14 घंटे के ट्रैवल में। जीप, जील नाम की जीप है, उसमें आगे कासिम ड्राइवर है, तर्जुमान जावेद है, प्रबल इधर है और इधर मैं कैमरे के साथ बैठा और बस वहां से कहानी शुरू होती है। थोड़ी देर अगले दिन अगले दिन धड़ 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 धूल मिट्टी और रास्ते में कहीं पे गोलीबारी हो रही है, उतरे, वो कवर करी, पीस टू कैमरा किया, आगे चले। तो फिर वो जीप, वो जावेद, कासिम, प्रबल और हम, वो कारवां शुरू हो गया।
जी।
एक जगह जाते, वहाँ कुछ ट्रेनिंग होती, उसको Shoot करते, कहीं गोलाबारी उसको Shoot करते। वहाँ स्टोरीज स्टोरीज थी जो एक पत्रकार को चाहिए होती है। हर तरफ वॉर वॉर जोन है, खाने को नहीं है, गरीबी है, इस तरीके से। उसके दो तीन दिन बाद एक ऐसा हादसा होता है कि एक आदमी पेड़ गिराता है और मेरे यहाँ ए के फोर्टी सेवन लगा देता है।
पेड़ गिराता है मतलब कैसे?
हमारी जीप जा रही है, अचानक एक पेड़ गिरता है और हम रुक जाते हैं और तुरंत एक आदमी यहाँ पे लगा देता है।
ओह अच्छा।
और ये बात मतलब मेरे ऊपर एक मूवी बनी है काबुल एक्सप्रेस, उसमें कबीर खान ने ये जो है उसके डायरेक्टर प्रोड्यूसर है, ये बात दिखाई भी है।
हम्म। अच्छा जी, वाह।
तो उन्होंने जब मेरे यहाँ गन लगा देते हैं तो वो जो है नॉर्दर्न अलायंस वाले एंटी पाकिस्तानी है, वो बोलते हैं ये पाकिस्तानी दुश्मन दुश्मन खलास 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 खलास। और हमारा जावेद जो है कूद के तर्जुमान के हाथ में हमारी जिंदगी है, और वो उसको बार बार बोल रहा है हिंदू अस्थि हिंदू अस्थि हिंदू अस्थि। वह किसी भी इंडियन को, चाहे मुस्लिम भी हो, हिंदू बोलते हैं। हिंदू अस्थि मतलब ये हिंदू है। वो बार बार बोलता है ये हिंदू है। खैर वो उसको पासपोर्ट दिखाता है। वो जो 40-50 सेकंड का वार्तालाप होता है, मेरा और मौत का संघर्ष होता है। आप समझ लीजिए कि कुछ क्षणों के लिए मैंने अपनी आवाज खो दी थी। वो एक्सपीरियंस आप सोचो कितनी देर तक मेरे को वो चुभन रही होगी, कितने दिन तक उसने इतनी एटी, अगर वो हिंदू शब्द बोलने में कुछ सेकंड देरी लगा देता तो वो आदमी मुझे जान से मार दे। खैर बाद में उसने गले लगाया, दोस्त हस्ती हिंदू दोस्त, और अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन, अनीता बच्चन, अनीता बच्चन। तो मैंने एक बार अमिताभ जी से मिला, मैंने बोला कि आपकी वजह से मेरी जान बची है, क्योंकि वो अमिताभ बच्चन फैन था।
अरे वाह, अच्छा।
तब तक वहां शाहरुख खान नहीं आए थे, तब मैं 2001 की बात बता रहा हूं। उससे पहले जब तालिबान आया तो, तो कहने का मतलब ये है कि इतना लाइफ एक्साइटिंग थी वहां पे, कब मौत से सामना हो जाए, कब आपका, आप नीचे उतरे, वहां लैंडमाइंस रशियंस बिछा के गए थे। मैंने अपनी आंख के सामने सोल्जर्स को उड़ते हुए देखा, चितड़े उड़ते देखा।
पेट्रोलिंग करके आ रहे हैं, जीप वहां रुकी, जीप से उतरे, दोनों उड़ गए। तो इस तरीके के वहां रोज हादसे होते थे। वहां पे रहना खाना अपने आप में चैलेंज था। मैं आपको बताऊं, वहां पे हमें डेढ़ सौ डॉलर में शायद एक किलो चने मिलते थे, शायद शायद मुझे वो पूरा मतलब प्राइजेस में ये ये अलग हो रहा होगा। और आपको एक डॉलर में इतने मुट्ठी भर बादाम मिलते थे। मतलब ये रेशो था, अगर चने लेने हैं तो महंगे हैं और बादाम खाने हैं तो सस्ते हैं, अगर वो भी मिल जाए तो। तो इस तरीके से रहना खाना। फिर जब आप सोते हैं, कोई छत नहीं थी। एक जगह है बामियान करके जगह है, वहाँ बुद्धा तोड़े थे, हम वहाँ गए, माइनस एटी डिग्री टेम्परेचर था और हमें रात को रुकने के लिए जगह नहीं मिली, तो खुले मैदान में।
है वो
वो तो क्या हुआ कि हमने चलते हुए ताजिकिस्तान से कुछ फौजी अपने माइनस सिक्सटी फाइव वाले स्लीपिंग बैग बेच, बेच रहे थे, वो ले लिए थे, तो हम स्लीपिंग बैग में ओपन में सोते थे। वहाँ जानवर, बिच्छू, ये जो प्राकृतिक आपदाओं का खतरा था, खाने पीने का कुछ नहीं था, प्लस आपकी सिक्योरिटी सेफ्टी कुछ नहीं थी। हमारे बाद जो है इराक वार हुई, बहुत सारे पत्रकार गए। उसके बाद क्या होता था, अमेरिकन रोड ओपनिंग पार्टी पहले जाती थी, वो रोड ओपन करती थी, पत्रकार जाते थे, Shoot करते थे, वापस आ जाते थे। और जो पत्रकारिता हमने करी, हमारे पास ना तो बुलेट प्रूफ जैकेट थी, ना हेलमेट था, ना कोई पुलिस प्रोटेक्शन थी या आर्मी प्रोटेक्शन थी। हम सिर्फ हमारी लाइफ कासिम और जावेद के हाथ में थी, जो तर्जुमान था, जो कि नॉर्दर्न अलायंस ने हमें असाइन किया था। तो इस तरह करते करते एक दिन आया, स्वर्णिम दिन आया, बहुत सारे किस्से हैं, मैं चुनाऊंगा तो पांच घंटे लग जाएंगे। और हम काबुल पहुंचे और फाइनली प्रबल ने काबुल से पीस टू कैमरा किया। और मैं इसमें एक और बात बता दूं, मैं पहला भारतीय था जिसका प्रोमो ऑन एयर चलता था। आज टेलीविजन में आप देखो, किसी भी कैमरामैन का प्रोमो नहीं चलता। प्रोमो मतलब वो अपने आप बोल के। मेरा और प्रबल प्रताप सिंह का टैंक पे आज तक मतलब फोटो लगा के देखता था कि ये दो जाबाज हमारे जो है अफगानिस्तान की वॉर कवर करने गए हैं।
क्या बात, बहुत बढ़िया।
तो बहुत ये एक बहुत बड़ी बात है कि ये कैमरामैन के लिए, नहीं तो लोग बोलते हैं फलाने के साथ कैमरामैन, उसके साथ फलाना, मगर आप दिखाई दे रहे हो टेलीविजन पे कि ये कैमरामैन कौन है।
यस,
तो ये बहुत बड़ी उपलब्धियां थी। वो हमें किक देता था कि हमें लगता था कि यार हमने गल्फ वॉर सुनी थी करीब 1984 में जब गल्फ वॉर हुई थी, हमने उसके बाद टेलीविजन में किसी ने वॉर नहीं देखी थी। तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि मैं पहला भारतीय था जिसने पहली बार देश को लाइव, लाइव, मैंने लाइव बोल रहा हूं, लाइव सैटेलाइट फोन था, वीडियो फोन था, लाइव वॉर दिखाई मैंने।
तो इस तरीके से गुजरता गया, काबुल से फतेह हुई, फिर इस बीच यहाँ पे अटैक हो गया था तो काबुल स्टोरी कम हो गई थी। उसके बाद हम जो है वापस एक एयर एयरफोर्स का जहाज आ रहा था काबुल के एयरपोर्ट से हम वापस आए, गए हम ताजिकिस्तान और वो होते हुए। सो वो बेहद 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 मैं मेरी ज़िंदगी बदल गई, मेरे सोचने का तरीका बदल गया। वहाँ पे जो भूखमरी, जो लाचारी देखी और जो आप जांबाजी देखी जो अफगानीज की, so that was a very good experience.
मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, बड़ी खुशी हो रही है मुझे ये बताते हुए, बामियन आपने जो नाम लिया, तो एक बार बीच में पंद्रह सोलह के आसपास थोड़ा पीस जैसा आया था, तब इन लोगों ने खासकर बामियन में जो वहाँ की टूरिस्ट एसोसिएशन है और जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म है, इन्होंने मिलकर के आईपी को हमें लिखा कि हम लोग Photography को प्रमोट करना चाह रहे हैं, सो that वहाँ पर दोबारा से टूरिज़्म प्रमोट हो इस तरह से। तो हमारे यहाँ से पढ़ाने गए स्टूडेंट, हम उन स्टूडेंट्स को तकरीबन 125 के करीब थे, बाकायदा यूएन के जहाज़ से और काबुल और काबुल से अपना बामियन, तो वहाँ जाकर के पढ़ाया गया। उनकी तस्वीरें भी हम आपको शेयर करेंगे। उस पर हमने एग्जीबिशन भी की, क्योंकि बामियन कल्चरल कैपिटल था सार्क का उस साल। सुषमा जी उसमें तब फॉरेन मिनिस्टर थी और बहुत अच्छा ही हमारा एक्सपीरियंस रहा। तो सर ये तो हो गया आपका, जब तक आप टेलीविज़न वगैरह के साथ रहे, टीवी के साथ रहे और वहाँ का जर्नलिज्म करते रहे, फिर आगे इसके बाद
इसके बाद जो है बहुत ही स्वर्णिम युग आया मेरी ज़िंदगी में। मैं जो है मतलब एक नया चैनल आ रहा था, राजदीप सरदेसाई का नाम सब जानते हैं, राघव बहल, ये लोग मिलके एक नया चैनल ला रहे थे, C N N I B N, English का एक न्यूज़ चैनल आ रहा था, कुछ लोग एन डी टी वी से आए थे ये।
C N N I,
तो उसमें उन्होंने मुझे, मैं अभी तक फील्ड में कैमरामैन था, पहली बार मुझे उन्होंने एज एच ओ डी मुझे विजुअल डायरेक्टर बनाया।
क्या बात,
विजुअल डायरेक्टर बना, दायित्व दिया कि आपको श्रीनगर से लेकर केरल तक एक टीम बनानी है।
हम्म
Video जर्नलिस्ट, हमने पहली बार ये, पहले कहते थे कैमरामैन, हमने C N N I B N में पहली बार ये Video जर्नलिस्ट का वर्ड यूज किया।
वाह,
मुझे वो दायित्व दिया गया। मैं चूंकि बहुत ट्रैवल करता था, मुझे हर जगह के अच्छे लोग पता थे, तो हमने जो है, मैंने एक बड़ी टीम रिक्रूट करी, मोर देन 200 पीपल रिक्रूट किए। श्रीनगर से 4-5 किए, बैंगलोर में 15 थे, कलकत्ता में 10 थे। इस तरीके से हमने कर करके एक शानदार टीम बनाई। और मैं आपको बता दूं कि एक चैनल जो 11 साल से नंबर 1 था इंग्लिश का न्यूज़ चैनल, उसको हमने छः महीने में पछाड़ के हम छः महीने में C N N I B N number one channel हो गया। तो देश के नंबर वन चैनल का चीफ विजुअल डायरेक्टर होना मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात थी कि जो मेरी टीम थी उसका काम कंपैरेटिवली बहुत बहुत शानदार था। जो मेरे कुलीग्स थे, कैमरा पर्सन जो थे, वीडियो जर्नलिस्ट थे, वो एक ऐसा वो बना, इतने अच्छे राजदीप का साथ, एडिटोरियल टीम का साथ, वो एक नया, तो वो जो युग मेरे साथ हुआ, जो अभी मैं जून तीस में मैं रिटायर हुआ हुआ से एज चीफ विजुअल डायरेक्टर, तो जब तक वो रहा बहुत ही पॉजिटिव रहा, बहुत सारे लोगों को सिखाया, इस बीच में बहुत जगह पढ़ाया अपने ब्यूरोज में जाके, जैसे केरल में जाके हमने पढ़ाया कैमरा पर्सन्स को, चेन्नई में जाके, बेंगलोर में जाके, नॉर्थ ईस्ट में जाके, क्योंकि हमारे तेरह राज्यों में रीजनल चैनल्स थे और चार वो थे, तो मुझे उन सभी सत्रह चैनल्स में काम करने का दायित्व मिला और वहां पे नॉलेज शेयर करी जो लोगों के साथ, तो नॉलेज बांटी तो बहुत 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 अच्छा लगा।
अच्छा। बहुत बड़ा
और यहाँ से जो है एक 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 जो है सेटिस्फेक्शन आने लगी। तो जो आपने बोला कि क्या चेंज हुआ आज तक के बाद, जब आप पहले तो आप खुद वर्कर थे, मतलब अब आप बड़े भाई का रोल अदा करने लगे, आप एक गाइड मेंटर हो गए, वो दायित्व निभाना बड़ा मुश्किल काम होता है।
यस,
आप अपना काम तो परफेक्ट कर सकते हो, बट इतनी बड़ी टीम के साथ और फिर चैनल को नंबर वन बनाना, तो यहीं तक ये जर्नी रही।
अद्भुत है सर, बहुत ही इंस्पिरेशनल स्टोरी है। कैसे uh, कितना कुछ सीखने को है, कितना कुछ एडवेंचर है एक फोटो जर्नलिस्ट की तरह से, एक वीडियो और न्यूज़ जर्नलिस्ट के तरह से, और कितना बड़ा औहदा एक यहाँ से शुरू हुआ एक प्रोफाइल और कहाँ जाके चीफ विजुअल डायरेक्टर बने, एक बड़ा चैनल उसको संभाला। बहुत ही इंस्पिरेशनल बात लग रही है और बहुत कुछ सीखने को है स्टूडेंट्स के लिए। बहुत ही अच्छा लगा सर आपके साथ में, ये आपके जो एक्सपीरियंसेस हैं ये बहुत मोटिवेट करेंगे स्टूडेंट्स को। एक बात मैं आपसे और समझना चाहता हूँ, वो ये है कि आने वाली जो जनरेशन है जो Photography को और फोटो जर्नलिज्म को या वीडियो जर्नलिज्म को, न्यूज़ आजकल तो बाज़ार बहुत ओपन हो गया है, सोशल मीडिया, डिजिटल चैनल्स वगैरह वगैरह, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं और स्टूडेंट्स के लिए क्या मैसेज आप देना चाहेंगे?
मैं तो यही कहूँगा कि आज के स्टूडेंट बहुत लकी हैं। जब हमने Photography सीखी तब उसके बाद हम जो है बंधे हुए थे कि अपना काम कैसे दिखाएं लोगों को।
हम्म,
उसका एक ही माध्यम था, या तो आपका किसी मैगजीन और अखबार में काम छपे या आप एग्जीबिशन लगाएं।
ठीक,
हमारे समय पे सोशल मीडिया नहीं था, इंस्टाग्राम नहीं था, हमारे पास यूट्यूब नहीं था, मतलब कि ये बहुत सारे जो एवेन्यूज जो आज खुले हैं, तो आज का जो फोटोग्राफर है, कैमरामैन है, वो किसी संस्था का मोहताज नहीं है। अगर उसके अंदर टैलेंट है, क्योंकि ये इतनी बड़ी विधा है Photography जो है। मैं तो एक न्यूज़ फोटोग्राफर रहा, वीडियो जर्नलिस्ट रहा, न्यूज़ के सपोज कीजिए कोई फूड Photography करता है, का, कौन सा न्यूज़पेपर छापेगा फूड का? मगर वो आज सोशल मीडिया पे वो कह सकता है कि मैं फूड Photography करता हूँ। बीच में वो ऐश्वर्या राय और वो बनी मिस यूनिवर्स और मिस, तो मॉडलिंग का जमाना आ गया। मॉडलिंग का लोग सिर्फ वहां तक बंद के रह गए, भाई पोर्टफोलियो करा लो या शादी करा लो या न्यूज़पेपर, तीन ही आयाम थे।
यस,
मगर आज के युवा के लिए इतनी बड़ी मार्केट है। मैं एक छोटी सी बात बताऊंगा कि आज सिर्फ एक आईपीएल में डिजिटल राइट्स का, डिजिटल राइट्स का सैंतालीस हजार करोड़ का बजट है। सैंतालीस हजार करोड़ का ये डिजिटल राइट्स का बजट है पूरा। उसमें फोटोग्राफर्स भी चाहिए, मुझे ग्राफिक आर्टिस्ट भी चाहिए, मुझे एडिटर भी चाहिए, मुझे वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी चाहिए। आज ओटीटी का कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है।
बहुत बड़ा ये।
आज आपके पास जो आने वाले कैमरामैन है, फोटोग्राफर्स है, सिर्फ एक ही मैं बात बोलना चाहूंगा कि जिस भी आप विधा में हैं उसके गुण सीखिए, सबसे पहले उसकी बारीकियां सीखिए। बारीकियां सीख के और अपने आप से झूठ मत बोलिए। अब हम बंद के रहते थे, हम अगर आज हिंदुस्तान टाइम्स में हमारे पास कोई फूड Photography की अच्छी पिक्चर हमने Shoot करी है, वो छपेगी नहीं।
हम्म, बिल्कुल
मगर आज अगर मैं अगर हिंदुस्तान टाइम्स का फोटोग्राफर हूं और मैंने फूड पिक्चर अच्छी ली है, मैं अपने इंस्टाग्राम पे डाल सकता हूं, यूट्यूब पे डाल सकता हूं, और जिन मतलब होटल्स को फूड फोटोग्राफर की जरूरत है वो आज मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं।
ठीक,
तो जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा बढ़ गई, एक इंसान की कीमत बढ़ गई, एक प्रोफेशनल इज्जत बढ़ गई। तो जो भी बडिंग फोटोग्राफर्स हैं, वीडियो जर्नलिस्ट हैं, मैं उन्हें यही कहूंगा कि आज आपकी बहुत बड़ी रिस्पेक्ट है, क्योंकि आपका काम पूरा दिखाई दे रहा है। ये नहीं कि कुछ अखबार में कि जैसे मैं अगर मैं हिंदुस्तान टाइम्स का फोटोग्राफर हूं और जो आदमी टाइम्स ऑफ इंडिया लेता है वो मेरा काम ही नहीं देखता, तो मैं उसको कैसे अपना काम पहुंचाऊं।
यस,
मगर आज के जो युवा फोटोग्राफर्स हैं और जो युवा पीढ़ी है, उनके पास इतना ज्यादा एक्सपोजर है और बहुत बढ़िया पैसे हैं, साधन हैं। हमारे जमाने में हम एक फोटो भेजने के लिए वो रोलर वाला फैक्स मशीन थी, सात मिनट तक चलने के बाद टुई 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 एक फोटो जाती थी अयोध्या से, और उस बीच में लाइन कट गई, फिर दोबारा भेजो। हम सात बजे फोटो खींच के आते थे शाम को अयोध्या में, और रात को बारह बजे तक एडिशन रुका हुआ है, फोटो नहीं पहुंची जी। आज तो it's just a click, आपने वहां Shoot करी, यहां लैंड हो रही है।
डायरेक्ट कैमरा टू
आपके यहाँ लैंड हो रही है, आप वहाँ Shoot कर रहे हो क्रिकेट मैच, आपने कनेक्ट कर रखी है, आपके मैं बैंगलोर में क्रिकेट मैच Shoot कर रहा हूँ और दिल्ली में फोटो गिर रही है, they can just chop it and they can print it. So वो जो इक्विपमेंट आया उससे जो एनर्जी वेस्ट नहीं हो रही। हमारी आधी एनर्जी बाथरूम को मुंह में कील डाल के डार्क रूम बनाने में लगती थी, <laughs> फिल्म धोने में लगती थी, प्रिंट बनाने में लगती थी। सो उन सब चीजों से आपको कोई कष्ट नहीं है। दूसरा आपका नॉलेज बेस्ड, आज आपको कोई भी चीज अगर सीखनी है, जैसे IIP है, आपके पास आज संस्थान है। हमारे पास अगर हमें Photography पढ़नी थी तो एक ही वो था, Delhi school of college of art में अगर आप है तो आप Photography, जामिया में है दो या तीन जगह,
दो तीन जगह, यस, और सीट्स भी बहुत कम थी,
बहुत कम थी। नहीं नहीं, उसको लोग सीरियसली नहीं लेते थे। लोग ये सोचते थे कि ये फोटोग्राफर है, ये गधा है, ये इसको कुछ आता नहीं है। हमारे जैसे जो पढ़े जो करके आए तो, मगर आज आपकी as a photo journalist, as a food photographer, आज आपकी इज्जत है।
बहुत
आपको आज तो बस एक ही बात है जो मैं सबसे बार बार कहता हूं कि जिस भी विधा में हो आप, आप अपने आप को झूठ मत बोलो। आप दिखावे से झूठे जो लोग आज Photography की दुनिया में बेसिक ना जान के और टूल्स के साथ खेल के Photography कर रहे हैं, वो समय के लिए तो वो आगे बढ़ जाएंगे, मगर वो तो इसलिए इसको बहुत पॉजिटिवली लेके चलें।
राइट।
टेक्नोलॉजी इतना साथ दे रही है आपका, फिर आपको बहुत खुला आसमान है, अपॉर्चुनिटीज ऐसे उड़ रही हैं, आपको जस्ट ग्रैब करना है। बस यही मेरा मैसेज है कि इसको सीखे और इसको आगे बढ़ाएं, और हम साथ देने के लिए तैयार हैं। हमारे से जब भी हो, इंस्टीट्यूट है, आप हैं, हम हैं, जुड़े और हम आगे बढ़ाएंगे इसको।
बहुत बहुत आभार राजीव जी, अद्भुत जानकारी और बड़ी इंस्पिरेशनल स्टोरीज जो जगह जगह की हमें सुनने को मिली। आ, क्या कहें, क्योंकि Photography में Business होता है, Photography में पैसा है, Photography में ये जवाब देते देते थक गए, क्योंकि हर बार नए पेरेंट्स, नया सिस्टम, एक्सपोजर नहीं है, सिर्फ वेडिंग तक दिखाई देता है। तो IIP ने ये इनिशिएटिव लिया कि Let's Talk Photography एक पॉडकास्टिंग बनाएंगे और यहाँ से अवेयरनेस फैलाना शुरू करेंगे कि Photography एज अ प्रोफेशन और एज अ
मैं एक बात आपको बता भूल गया, इसका इस Photography का सबसे बड़ा अवार्ड क्या है मैं आपको बताऊं। आप, मैंने अपने जीवन में बारह प्रधानमंत्रियों के साथ तीस से ज्यादा देशों की यात्रा करी है, और मेरा जन्मदिन उड़ते हुए हवाई जहाज में चालीस हजार फीट पे बार्सिलोना के ऊपर उड़ रहे थे हम, इटली से पुर्तगाल जा रहे थे, वाजपेयी जी के साथ मेरा जन्मदिन मना है।
जय हो।
आप एक बात बता दीजिए, कितने ऐसे लोग हैं जिनकी बीस हजार करोड़ की, दो लाख करोड़ की इंडस्ट्री चल रही है, क्या उनका जन्मदिन प्रधानमंत्री के साथ हवाई जहाज में बना है? किस वजह से? बीइंग ए फोटोग्राफर। सो आज फोटोग्राफर की जो इज्जत है, जो अपॉर्चुनिटी है उसको, वो शायद पैसे से आप कंपेयर नहीं कर सकते। आप अपना जन्मदिन दस हजार लाख करोड़ रुपए भी खर्च करके प्रधानमंत्री के साथ नहीं मना सकते उड़ते हुए हवाई जहाज में। सो ये उपलब्धि, तो आप आज उपलब्धियों का पिटारा लगा है, आप इस प्रोफेशन में आओ और enjoy the moment, enjoy the development and create a buzz about it. That's it.
बहुत बहुत आभार राजीव जी, बहुत खुशी है, बहुत अच्छा लग रहा है आज आप आप हमारे यहाँ आए और आपने इतनी बात बताई, अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, अद्भुत। मुझे लगता है कि इस तरह से जागृति भी आएगी और लोगों तक वो बात पहुंचेगी जिसको हम पहुंचाना चाह रहे हैं, जिसको हम प्रूव करना चाह रहे हैं टाइम एंड अगेन। तो आज आपका आईपी में आने के लिए और let's talk photography with Rajesh Goyal में हमारे साथ बैठने के लिए, बात करने के लिए बहुत बहुत आभार।
Thank you, thank you so much,
Thank you so much जी। और आ, फिर वही कि let's talk photography with Rajesh Goyal channel को देखने के लिए आपका आभार। आप सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको मिलती है और आपको ये पता लगता है कि हम नया क्या लाने वाले हैं। आज के लिए इतना ही। राजीव जी का और उनके एक्सपीरियंस को हमारा सलाम है, हमारा बहुत बहुत धन्यवाद आपका sir. Thank you so much.
thank you.